देखो इंडिया के अंदर private इंजीनियरिंग कॉलेज का जो नंबर है ना वो ग्रोसरी स्टोर की तरह, जैसे हर कॉलोनी के अंदर हर एरिया के अंदर आपको एक दो ग्रोसरी स्टोर्स मिल जाएंगे, उसी तरीके से हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर आपको एक दो private colleges तो मिलेंगे मिलेंगे। आप इंडिया के कोई भी डिस्ट्रिक्ट के अंदर चले जाओ, ऑलमोस्ट हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर तो अराउंड थ्री थाउजेंड private colleges होगी इंडिया के अंदर, जिसके अंदर हमको फिल्टर करना पड़ेगा कि ये चीज़ें हमारे लिए बढ़िया है, ये कॉलेज हमारे लिए काम की नहीं है। अब ये बात मैं जब कर रहा हूँ उसके अंदर मैं टॉप ऐसी private यूनिवर्सिटीज़ जिनकी ब्रांड वैल्यू अच्छी है, जिनकी रेपुटेशन है, जिनका आर ओ आई अच्छा और बहुत टाइम से वो इस्टेब्लिश्ड है, उनको मैं कंप्लीटली एलिमिनेट कर रहा हूँ। जैसे आपको नाम ही बता दूं मैं, bits pilani है, vit vellore है, manipal है, shiv nadar यूनिवर्सिटी है, और ऐसी भी दो तीन और ऐसी यूनिवर्सिटीज जो काफ़ी अच्छे लेवल पर, मतलब जिनका एक अच्छा नाम है, अच्छी ब्रांड वैल्यू है, उनको एलिमिनेट कर रहा हूँ। उसके अलावा भी हमारे इंडिया में बहुत सारी private colleges है, ठीक है, जिनके अंदर दबा के भीड़ एडमिशन लेती है हर साल। तो उनको सेलेक्ट करने से पहले कुछ चीज़ें हमारे दिमाग के अंदर होनी चाहिए। मैं इसके अंदर ये नहीं बोलने वाला आपको private college में एडमिशन लेना पाप है, ये कुछ नहीं है, ठीक है। आपको अगर एडमिशन लेना है, आपके पास में फाइनेंशियल सेफ्टी है इतनी, तो ले एडमिशन, उसमें कोई बुराई नहीं। पर एडमिशन लेने से पहले आपको फिल्टर किस तरह से करना उस कॉलेज को, ये आपके दिमाग में होना। तो मैं आज आपको ऐसे तीन पॉइंट्स बताने वाला हूँ जो आपको कॉलेज को एलिमिनेट करने में हेल्प करेंगे। अगर आप चार कॉलेज के बीच में कंफ्यूज हो तो अगर वो तीन पॉइंट्स का यूज करते हो तो उन चार में से एटलीस्ट आप दो को आसानी से एलिमिनेट कर पाओगे। तो देखो, सबसे पहली चीज है how old is that university और कॉलेज, वो कितनी पुरानी है, वो कब स्टैब्लिश हुई थी। ऐसी बहुत सी कॉलेजेस दो हज़ार दस दो हज़ार पंद्रह के बाद में स्टार्ट हुई है, तो उनके अंदर हम कह नहीं सकते, दो तीन बैचेज अभी तक नहीं निकले बीटेक के, तो हमको पता ही नहीं चलेगा, हमको डेटा ही नहीं हमारे पास में परफेक्टली उस कॉलेज की ब्रांड वैल्यू को, उस कॉलेज के प्लेसमेंट्स को एनालाइज करने के लिए। उसका एलुमनी नेटवर्क इतना स्ट्रांग नहीं होगा। अगर उसके दो ही बैचेस पास हुए हैं तो उसके एलुमनी नेटवर्क कहाँ पे होगा, हो सकता है उनको तो जॉब भी नहीं मिली हो, तो हमको ये नहीं पता रहता। जितनी ज़्यादा रिसेंट में खुली हुई कॉलेज है उसको उतना ही लोअर ऑर्डर में रखना, जितनी ज़्यादा पुरानी कॉलेज है उसको हायर ऑर्डर के अंदर रखना, जिससे आपको काफ़ी हद तक हेल्प मिलेगी एलिमिनेशन प्रोसेस के अंदर। सेकंड नंबर पर आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपका कितनी मुश्किल से उस कॉलेज में एडमिशन हो रहा है। जितनी मुश्किल से आपको उस कॉलेज में एडमिशन हो रहा है उतनी ही हायर ऑर्डर पर उस कॉलेज को रखना है, और जितनी आसानी से आपका एडमिशन हो रहा है उतने ही लो ऑर्डर में आपको उस कॉलेज को रखना है। इसका सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ, आई आई टीज़ इतनी अच्छे लेवल पे क्यों है? वो आई I T उसकी बिल्डिंग बहुत अच्छी है, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है, वो एक नॉर्मल पॉइंट है उसके लिए। ऐसी बहुत सी कॉलेजेस इंडिया के अंदर जिनका कैंपस इवन I I T से अच्छा और उनकी निर्फ रैंकिंग बहुत नीचे है, तो वो एक अच्छा क्राइटेरिया नहीं। आई I T अच्छी किस लिए है, आई I T की वैल्यू इतनी क्यों? उसके स्टूडेंट्स के कारण है, क्योंकि वो स्टूडेंट्स जेई एडवांस का एग्जाम क्रैक करके उसके अंदर एंट्री ले रहे हैं, तो उन स्टूडेंट्स के अंदर पोटेंशियल है। इसी तरीके से मैं private college को कंपेयर करूँ तो एक तरफ आपके सामने private college जिसके अंदर आपको डायरेक्ट मैनेजमेंट कोटा के ऊपर या फिर डायरेक्ट पैसे देके एडमिशन हो रहा है, और एक कॉलेज ऐसी है जो थोड़ी सी फॉर्मेलिटी कर रही है कि बोर्ड के बेसिस पे एंट्री ले रही है या फिर कुछ थोड़ा बहुत एंट्रेंस एग्जाम उसका उसके बेसिस पर आपका एडमिशन हो रहा है, तो जिसके अंदर एंट्रेंस एग्जाम है या फिर कुछ क्राइटेरिया है उनका एडमिशन लेने के लिए एक अच्छा क्राइटेरिया है, तो वो कॉलेज आपके लिए ज़्यादा बेटर होगी, उसको आप हायर ऑर्डर में रखना। थर्ड नंबर पर आपको जिस चीज़ का ध्यान रखना वो देखना उस कॉलेज का ओनर ग्रुप कौन सा है। ऐसी बहुत सी कॉलेजेस है नोएडा के अंदर, साउथ के अंदर, जिनके जो ओनर्स है वो पॉलिटिशियंस है, तो आप समझ सकते हो उस कॉलेज का क्या बैकग्राउंड होगा, उसका क्या लेवल होगा। तो आपको ये देखना पड़ेगा एक्चुअल में जो उस कॉलेज के ओनर्स हैं या फिर उस कॉलेज को जो रेगुलेट करने वाले हैं वो एक अच्छे बैकग्राउंड से, उनके कुछ अच्छे बिजनेसेस हो, कॉर्पोरेट के अंदर अच्छा काम कर रहे हो, ऐसी कॉलेज होगी वो आपको ज़्यादा एज देगी आपके करियर के अंदर। जैसे bits pilani तो बिरला ग्रुप की कॉलेज, तो बिरला ग्रुप के बहुत बड़े बड़े बिजनेसेस है ऑलरेडी, तो वो एक अच्छा ओनर ग्रुप है। जैसे manipal है तो manipal के ऑलरेडी बहुत सारी कॉलेजेस है, manipal university है पूरी बेंगलोर के अंदर, उनके बहुत सारी कॉलेजेस, मेडिकल कॉलेजेस है, मैनेजमेंट की कॉलेजेस है, तो कंप्लीट उनका एक एकेडमिक बैकग्राउंड और बहुत अच्छा एलुमनी नेटवर्क है, तो उससे उसकी ब्रांड वैल्यू बढ़िया। वीआईटी है तो वीआईटी एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, ऑलरेडी उसके अंदर अच्छे खासी एकेडमिक और रिसर्च की फैसिलिटीज है। तो इस तरीके से आपको देखना जिसका ओनर ग्रुप का बैकग्राउंड बहुत अच्छा हो या फिर बिजनेस या फिर कॉर्पोरेट से लिंक्ड ओनर ग्रुप, उस कॉलेज को आपको ज़्यादा प्रेफरेंस देनी ओवर अदर कॉलेजेस। और इन तीनों पॉइंट से मिसलीड मत होना, आपको इन तीन पॉइंट्स को तब अप्लाई करना है जब आप कॉलेजेस की जो फीस है उनका लेवल बराबर हो। दो कॉलेजेस है, चार कॉलेज है, उनकी फीस ऑलमोस्ट सेम है, फिर आपको समझ में नहीं आ रहा यार कौन सी चीज़ के अंदर मैं देखूँ, तब आपको तीन पॉइंट्स अप्लाई करना है। फीस सारी कॉलेजेस की सेम होगी, उसके बाद में आप कंपेरिजन करो तो आप तीन पॉइंट्स को अप्लाई कर सकते हो। और मैं अगर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट की बात करूँ तो मैंने जैसे टॉप यूनिवर्सिटीज़ का आपके सामने नाम लिया, उनके अलावा जितने भी private colleges है उनका return on investment almost same है, जो बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, बहुत नॉमिनल रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। तो return on investment private college के अंदर आप देखोगे तो हर कॉलेज के अंदर आपको मेजर डेविएशंस नहीं दिखेंगे। तो मेन आपको फीस देखने के बाद में इन तीन फैक्टर्स को अप्लाई करना है। बाकी vit vellore, manipal, इन सब के प्रोज एंड कॉन्स के वीडियोस ऑलरेडी चैनल के ऊपर आ चुके हैं। बाकी आगे भी जितने भी यूनिवर्सिटीज है, private universities, top private colleges है, उनके प्रोज एंड कॉन्स की इनसाइट इस चैनल पर आपको देखने को मिलेगा। अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिसका आपको आने वाली बहुत तगड़ी वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहेगी। अगर इस वीडियो से आपको कुछ वैल्यू मिले तो प्लीज लाइक कर देना, कमेंट करके मेरे को बता देना आगे आने वाली वीडियोस के अंदर आपको कौन से टॉपिक्स चाहिए। तब तक के लिए स्टे हैप्पी, टेक केयर, जय हिंद।